मेरा नाम त्रेशा है, मैं प्रक्छा पांच जो की छात्रा हूँ, आज मैं आप सब के सामने फिंगर पपेट का शो दिखाने वाली हूँ अ की बात है, दो दोस्त किसी ज़रूरी काम से कहीं जा रहे थे, उन दोलों को एक गरा जंगल पार करना था, दोनों ही जंगली जामवसे जरते थे, उन्होंने एक दूसरे से वादा किया था, कि अगर कोई जंगली जामवन een के सामने आएगा, तो वो एक दूसरे की मदद करे तब उन्हें एक भालू दिखा, पहले दोस्त ने कहा कि हम पेड़ पे चड़ जाते हैं, दूसरे दोस्त ने कहा कि मुझे तो पेड़ पे चड़ना ही नहीं आता, भालू आ गया रहा था, तो पहला दोस्त पेड़ पर चड़ गया, दूसरे दोस्त को कुछ समझ नहीं आ रहा फिर वह लड़का आख बन करके लेड़ गया तो उस भालू ने उसको सुंगा क्योंकि भालू मरे हुए जानवर या फिर इंसानों को नहीं खाते है तो उसने देखा कि यह मृत्त शरीर है तो वह अपने रास्ते चल पड़ा फिर उसके वह दोस्त खड़ा हो गया और वह जो लड़का उपर चड़ा था वह भी नीचे उतर गया उसके बाद उस लड़के ने अपने दोस्त से पूछा कि उस भालू ने तुम्हारे काल में क्या पुस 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 आया तो दूसरे दोस्त ने कहा कि उस भालू ने कहा जो दोस्त जरूरत पढ़ने पे साथ नहीं देते हैं वह अच्छे दोस्त नहीं होते हैं धन्यवाद